हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका सिस्टम ऑफ पार्टिकल चैप्टर से है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, find the centre of mass of three particle at the vertices of an equilateral triangle. The masses of the particle are 100 gram, 150 gram and 200 gram respectively. Each side of the equilateral triangle is 0.5 metre long. देखो बच्चों, यहाँ पे ये आपको triangle गिवन है, ठीक है, ये आपका equilateral triangle है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में हमें ये गिवन है कि ये जो triangle के जो ये वर्टिसेस हैं, ये जो कॉर्नर है, यहाँ पे मास प्लेस कर रखा है। एक 100 ग्राम का मास है, एक 150 ग्राम का मास है और एक 200 ग्राम का मास है। ये जो तीन पार्टिकल है, इन तीन पार्टिकल, ये जो तीनों पार्टिकल है यहाँ पे वर्टिसेस पे प्लेस कर रखे हैं, ठीक है। तो देखो एक 100 ग्राम का मास, ये जो पार्टिकल है इसका मास 100 ग्राम है, ठीक है। दूसरा है, जो दूसरा पार्टिकल है उसका मास दे रखा है 150 ग्राम, और जो तीसरा पार्टिकल है उसका मास है 200 ग्राम, ठीक है। अब देखो बच्चों, यहाँ पे ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, ये फिगर आपको गिवन है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, ये आपका ओरिजिन पॉइंट है। तो सबसे पहले ये जो ओरिजिन पॉइंट है बच्चों, जो हमें यहाँ पे देखो find the centre of mass find करना ऑफ थ्री पार्टिकल। ये जो थ्री पार्टिकल से मिल करके जो ये सिस्टम बन रहा है, ये जो सिस्टम हमारे पास है, इस सिस्टम का मुझे सेंट-, हमें centre of mass find करना है। तो देखो centre of mass find करने के लिए सबसे पहले हमें ओरिजिन पॉइंट डिसाइड करना होता है कि ओरिजिन पॉइंट से ही centre of mass को मेजर किया जाता है। तो इसीलिए बच्चों यहाँ पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस यहाँ पे बना रखी है, ठीक है। तो ये उसका ओरिजिन पॉइंट है। अब देखो बच्चों, जो ओरिजिन पॉइंट होता है, ओरिजिन पॉइंट के जो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट होते हैं वो क्या होते हैं आपके जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। अब हमें ये जो 100 ग्राम का मास है इसके कोऑर्डिनेट क्या है, जीरो कॉमा जीरो है, ये है कहने का मतलब। अब देखो यहाँ पे ये 150 ग्राम का पार्टिकल, जो पार्टिकल है उसका मास कितना 150 ग्राम, वो यहाँ पे प्लेस हो रखा है। तो इसके हमें एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं। तो बच्चों इसका एक्स कोऑर्डिनेट पहले यहाँ पे आएगा, फिर वाई कोऑर्डिनेट आएगा। तो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा बच्चों, देखो एक्स कोऑर्डिनेट जो होगा उसका ओरिजिन पॉइंट से यहां से लेकर के यहां तक का जो डिस्टेंस होगा वो एक्स कोऑर्डिनेट होगा। तो देखो बच्चों यहां पे क्या लिखा है, each side of the equilateral triangle is 0.5 metre. ये जो equilateral triangle इसकी जो साइड दे रखी है वो 0.5 मीटर लॉन्ग दे रखी है। तो यहां से लेकर के यहां तक का जो डिस्टेंस है वो 0.5 मीटर है, ठीक है। तो ये क्या है आपका एक्स कोऑर्डिनेट है, इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट है। तो वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा बच्चों, वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा। वाई कोऑर्डिनेट जीरो इसलिए होगा बच्चों क्योंकि जो, क्योंकि ये जो पॉइंट है ना, ये जो पार्टिकल है एक्स एक्सिस में लाई कर रहा है। अगर कोई भी पार्टिकल अगर एक्स एक्सिस में लाई करता है तो उस पार्टिकल का जो वाई कोऑर्डिनेट होता है वो जीरो होता है। ओके, इतना समझ में आया। अब देखो ये 200 ग्राम का मास है, इसके भी हमें एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं। तो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा, इसका जो वाई कोऑर्डिनेट होगा, उसे हम कैसे फाइंड करेंगे। देखो बच्चों एक्स कोऑर्डिनेट फाइंड करने के लिए हमें यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस फाइंड करना है, और वाई कोऑर्डिनेट फाइंड करने के लिए हमें यहां से लेकर के यहां तक का ये डिस्टेंस फाइंड करना है, ठीक है।
ये जो लेंथ है ये आपका एक्स कोऑर्डिनेट होगा, ये वाली जो लेंथ है ये वाई कोऑर्डिनेट होगा। तो बच्चों ये वाली जो लेंथ है, ये वाली लेंथ इसके इक्वल है, ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो लेंथ है। तो बच्चों ये वाली जो लेंथ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक की लेंथ, ये क्या है आपका एक्स कोऑर्डिनेट है। तो बच्चों ये वाली लेंथ क्या है, इस टोटल लेंथ का हाफ है। तो बच्चों ये टोटल लेंथ कितनी थी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की लेंथ कितनी थी, 0.5, ये लिखा ना 0.5 मीटर इस equilateral triangle की साइड है। तो जस्ट उसका हाफ कर देना आपको, 0.5 डिवाइडेड बाय 2 कितना हो जाता है आपका 0.25 हो जाता है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो लेंथ है वो 0.25 है, तो ये आपका एक्स कोऑर्डिनेट है 0.25। अब देखो हमें ये वाई कोऑर्डिनेट भी फाइंड करना है, तो इस पार्टिकल का देखो ये हम इस पार्टिकल का वाई कोऑर्डिनेट हमें फाइंड करना है, तो ये वाली जो लेंथ होगी ये वाई कोऑर्डिनेट होगी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की लेंथ, ये वाली लेंथ। तो बच्चों इस लेंथ को हम कैसे फाइंड करें, ये वाली लेंथ को, तो ये वाली लेंथ ये वाली लेंथ दोनों सेम ही है। तो हम क्या करेंगे, देखो बच्चों ये आपका पर, ये triangle है, तो इस triangle, ये जो equilateral triangle है, यहाँ पे जो एंगल फॉर्म हो रहा होगा वो 60 डिग्री का एंगल फॉर्म हो रहा होगा, ठीक है। अब देखो हमें पता है कि जो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस होता है वो क्या होता है आपका साइन थीटा होता है। क्लास टेंथ में ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse. देखो बच्चों ये परपेंडिकुलर है, ये आपकी बेस है, ये हाइपोटेन्यूस है, तो ये परपेंडिकुलर हमें फाइंड करनी है, ठीक है। परपेंडिकुलर बच्चों ये जो हाइपोटेन्यूस होगी वो कितनी होगी, 0.5 मीटर होगी इस equilateral triangle की साइड। तो इस equilateral triangle की साइड कितनी है, 0.5 है। यहाँ पे ये जो थीटा एंगल है, थीटा एंगल कितना 60 डिग्री, तो यहाँ पे आ जाएगा ये आपका साइन 60 डिग्री। अब देखो बच्चों यहाँ पे इससे आगे करते हैं, ये perpendicular is equal to 0.5 into sine 60 degree. Sine 60 degree की value root three by two होती है, तो इसे अगर आप काटोगे तो यहाँ पे 0.25 आ जाएगा। तो ये फाइनली जो परपेंडिकुलर आ रहा है ये 0.25 रूट थ्री आ रहा है, ठीक है। तो ये वाली जो लेंथ है ये 0.25 रूट थ्री है, तो हमें ये वाई कोऑर्डिनेट भी यहाँ पे मिल जाएगा, ये है आपका 0.25 रूट थ्री, ठीक है। ये हमें वाई कोऑर्डिनेट मिल गया। अब देखो हमें आगे क्या करना है, हमें यहाँ पे centre of mass find करना है। देखो बच्चों centre of mass कैसे फाइंड करेंगे, इसका मतलब यह है कि हमें centre of mass का एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट फाइंड करना है। यही हमें एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट फाइंड करना है, क्योंकि यहाँ पे इस पार्टिकल का कोऑर्डिनेट हमारे पास था, इस पार्टिकल का भी कोऑर्डिनेट हमारे पास है और इस पार्टिकल का कोऑर्डिनेट भी हमने फाइंड कर दिया है। तो अब हमें क्या करना है, centre of mass का एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट फाइंड करना है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो बच्चों X C O M, centre of mass का एक्स कोऑर्डिनेट सबसे पहले हम फाइंड करेंगे। तो उसका जो फॉर्मूला होता है M one into X one plus M two into X two plus M two into X three divided by M one plus M two plus M three, ठीक है बच्चों। ये एम वन मास है, एम वन मास ये वाला है, ठीक है, ये एम वन मास है, ये आपका एम टू मास है और ये एम थ्री मास है। तो ये एम वन मास का एक्स वन कोऑर्डिनेट है, ये एक्स वन कोऑर्डिनेट है, ये वाई वन कोऑर्डिनेट है, ये एक्स टू को एम टू मास का X two coordinate, Y two coordinate, ये एक्स थ्री कोऑर्डिनेट, ये वाई थ्री कोऑर्डिनेट। कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो ना? अब देखो एम वन मास कितना दे रखा है, 100 ग्राम दे रखा है। इसका जो एक्स वन कोऑर्डिनेट है कितना है, जीरो है, ये एक्स वन कोऑर्डिनेट जीरो है, जीरो यहाँ पे आ जाएगा। एम टू मास कितना दे रखा है, 150 gram into X two coordinate कितना दे रखा है बच्चों, ये एक्स टू कोऑर्डिनेट है 0.5, ठीक है, प्लस ये एम थ्री है, ठीक है। एम थ्री कितना दे रखा है, 200 ग्राम और इसका जो एक्स थ्री ये जो कोऑर्डिनेट है एक्स कोऑर्डिनेट ये ज़ीरो पॉइंट टू फाइव है, ठीक है? डिवाइडेड बाय इन तीनों मास को ऐड कर देंगे hundred plus one fifty plus two hundred ये तो आपका ज़ीरो आ जाएगा। बच्चों, ये कितना होगा? फिफ्टीन फाइव से कितना होता है? Seventy five plus twenty five into two कितना होता है? फिफ्टी, ठीक है? यहाँ पे डेसिमल भी है, ठीक है? इसीलिए यहाँ पे फिफ्टी लिखा है मैंने। इनको अगर मैं ऐड करूँगा तो ये कितना आ जाएगा आपका? फोर फिफ्टी आ जाएगा। तो ये फाइनली कितना हो रहा है बच्चों? ये one twenty five divided by four fifty हो रहा है। अब इसे काटिए, ये फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, ये फाइव नाइन जो फोर्टी फाइव, ये जीरो आ जाएगा, ये फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जो फाइव एंड फाइव एट जो फोर्टी। तो बच्चों ये जो centre of mass का जो एक्स कोऑर्डिनेट है, ये एक्स कोऑर्डिनेट हमें फाइंड करना था, ये तो फाइव अपॉन एटीन आ गया, ठीक है, ये तो फाइंड हो गया। अब हमें वाई कोऑर्डिनेट भी फाइंड करना है, तो देखो वाई कोऑर्डिनेट कैसे फाइंड किया जाता है, centre of mass का हमें वाई कोऑर्डिनेट भी फाइंड करना है, ठीक है। तो देखो इसका फॉर्मूला होता है आपका M one Y one plus M two Y two plus M three Y three divided by M one plus M two plus M three, ठीक है। अब देखो एम वन कितना था, एम वन हमें ये हंड्रेड दे रखा है, एम टू ये वन फिफ्टी दे रखा है और ये टू हंड्रेड ग्राम दे रखा है एम थ्री। तो ये तो आपका हंड्रेड है, हंड्रेड इंटू वाई वन कितना है, जीरो है, तो यहाँ जीरो आ जाएगा। एम टू कितना है आपका one fifty into Y two कितना बच्चों, देखो ये वाई टू कोऑर्डिनेट है, ये कितना दे रखा है जीरो, तो यहाँ पे अगेन जीरो आएगा। ये एम थ्री है आपका two hundred gram into Y three coordinate, ठीक है। देखो वाई थ्री ये आपका zero point two five root three, जो हमने यहाँ पे जस्ट फाइंड किया था zero point two five root three, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका zero point two five root three divided by, बच्चों इनका जो सम आया था ये कितना आया था hundred plus one fifty plus two hundred, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका फोर फिफ्टी। अब देखो फाइनली ये कितना हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, ये भी आपका कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। अब ये two hundred into zero point two five कितना होता है बच्चों, फिफ्टी होता है, ठीक है। ये हो गया आपका fifty root three divided by four fifty, तो ये आ गया आपका fifty root three divided by four fifty, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, तो ये आपका आ रहा है root three divided by nine. बच्चों यहाँ पे भी आप आंसर छोड़ सकते हो, ये भी आपका आंसर है, लेकिन बच्चों एनसीईआरटी ने थोड़ा इसे अलग तरीके से आंसर शो कर रखा है। तो देखो इसे आगे क्या करेंगे, देखो यहाँ पे अगर मैं आ, ये जो root three divided by nine है, अगर मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मैं अगर रूट थ्री रूट थ्री से इसे मल्टीप्लाई कर दूं तो root three into root three कितना हो जाएगा आपका, ये थ्री हो जाएगा। और बच्चों ये कितना हो जाएगा, नाइन रूट थ्री हो जाएगा, तो ये आपका थ्री थ्री जा नाइन कटेगा, तो ये हो जाएगा one upon three root three. ये कितना आ रहा है one upon three root three, ठीक है, one upon three root three. तो बच्चों ये जो वाई कोऑर्डिनेट है, centre of mass का जो वाई कोऑर्डिनेट है वो one upon three root three आ रहा है, और ये जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो फाइव अपॉन एटीन आ रहा है। तो ये कितना आ रहा है, ये आपका फाइव अपॉन एटीन आ रहा है, और एक्स कोऑर्डिनेट और जो वाई कोऑर्डिनेट आ रहा है ये one upon three root three आ रहा है, ठीक है, one upon three root three. Okay, तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया है।